नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है एजुकेशन जोन। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि J N U entrance exam आपका कब कब होने वाला है, किस दिन जो है आपका कौन सा एग्ज़ाम होने वाला है, जैसे एमए के लिए, बीए ऑनर्स के लिए, एम फिल के लिए, पीएचडी के लिए एंड अदर जो डिप्लोमा कोर्सेज़ है उन सब के लिए जो आपका एग्ज़ाम है वो कब कब होना है। तो दोस्तों, आप वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिएगा। एक दोस्तों आपसे कहना चाहेंगे कि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर देना। दोस्तों, एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो वीडियो के अंत में हम आपको बताएंगे, तो आप वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिएगा। तो दोस्तों, हम आ चुके हैं जेएनयू के ई प्रोस्पेक्ट में एंड यहाँ पे देखिए date schedule for entrance examination 2019 के लिए। दोस्तों, 27 मई से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट है एंड 27 मई को जो है आपके एग्ज़ाम यहाँ पे साढ़े नौ बजे से साढ़े बारह बजे तक आपके चलेंगे। जो आपका फर्स्ट एग्ज़ाम है वो साढ़े नौ बजे से लेके साढ़े बारह बजे के बीच रहने वाला है। दोस्तों, यहाँ पे इधर आप देख सकते हो एक साइड में लिखा हुआ है प्रोग्राम, फिर लिखा हुआ है फील्ड ऑफ स्टडी कोड, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखिए जैसे एम ए, ये एम फी एल के लिए है, फर्स्ट बारे में आपका रहने वाला है एम फी एल के लिए। फिर एम फी एल में अलग अलग सब्जेक्ट है, जैसे दिया हुआ है बेस्ट एशियन स्टडीज़ के लिए, फिर देखिए एम फी एल में हिंदी के लिए है, फिर तमिल के लिए है, ठीक है। इसी तरह से आप और इसमें देख सकते हो एम फी एल के लिए जो भी कोर्सेज़ है यहाँ पे आप इधर देख सकते हो फील्ड ऑफ स्टडी, इसके अंदर आपको कोर्सेज़ मिल जाएंगे। जैसे लैंग्वेज कोर्स इसमें I think सत्ताईस मई को ही हो जाएंगे, हिंदी, तमिल, उर्दू। इसी तरह से हम देखे हैं एमए के लिए, तो देखिए एमए के लिए भी आप देख सकते हो पॉलिटिकल साइंस के लिए यदि आपने अप्लाई किया है तो आपका एग्ज़ाम सत्ताईस मई को ही होगा, सुबह साढ़े नौ बजे से साढ़े बारह बजे तक आपका एग्ज़ाम होगा एमए वालों के लिए, ठीक है। इसी तरह से यह है सत्ताईस मई का, ये सत्ताईस मई का शेड्यूल है। उसके बाद हम देखते हैं और सत्ताईस मई का ये भी है, ठीक है। इसमें भी देखिए एम फी एल के लिए है, ये रहेगा आपका जैसे साढ़े ये सॉरी ढाई बजे से लेके साढ़े पाँच बजे के बीच आपका ये एग्ज़ाम होना है, ठीक है। ये सेकंड सेशन है, सत्ताईस मई को ही होगा इसका एग्ज़ाम भी। जैसे अलग अलग कोर्सेज एम फी एल के लिए है, पी एच डी के लिए है, और एंड पी एच डी में देख लीजिए आप हिंदू, ये हिंदी सॉरी एंड उर्दू, तमिल, इन सब के लिए यानी कि लैंग्वेज कोर्सेज आपके सत्ताईस मई को ही यहाँ पे करवा दिए जाएंगे जेएनयू के द्वारा। उसके बाद यहाँ पे देखिए जैसे एमए के लिए है, ठीक है, एमए में जैसे हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, इकोनॉमिक्स, ये सब आगे, ठीक है। दोस्तों, मैं आपको जो चीज़ बता रहा था कि मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, वो चीज़ यहीं पे आपको क्लियर कर देता हूँ। जैसे कि दोस्तों, यदि आपने देखिए जेएनयू के अंदर आपको तीन सब्जेक्ट का मौका दिया जाता है कि आप जो है तीन सब्जेक्ट से जो है फिल कर सकते हो एप्लीकेशन फॉर्म को। लेकिन यदि आपने यहाँ पे ये मिस्टेक की है, जैसे कि आपने इंग्लिश लिटरेचर या ये एम ए इंग्लिश के लिए आपने अप्लाई कर दिया, प्लस आपने इकोनॉमिक्स भी वहाँ पे फिल फिल किया है फॉर्म में, तो आप एग्ज़ाम नहीं दे पाओगे। कैसे? क्योंकि जो आपका एग्ज़ाम है वो एक ही टाइम में होने वाला है। ये एम ए इंग्लिश वालों का एंड एम ए इकोनॉमिक्स इन का दोनों का जो एग्ज़ाम है वो एक ही डेट को एक ही समय पे होना है, तो आप दो एग्ज़ाम एक साथ कैसे दे सकते हो? तो आप ये चीज़ देख लेना। करेक्शन का भी समय दिया गया है। तो दोस्तों ये चीज़ जो है सारे ही कोर्सेज़ में अप्लाई होती है। जैसे कि यदि आपने पीएचडी में भी अप्लाई किया है और पीएचडी में भी आपने ऐसे सब्जेक्ट भर दिए हैं जिनका एग्ज़ाम एक ही डेट को होना है, तो आप इसमें करेक्शन कर लेना, क्योंकि आप एग्ज़ाम कैसे दे पाओगे? आप ही सोच लो कि एक समय में आप दो सब्जेक्ट एग्ज़ाम कैसे दे पाओगे। इस तरह से है, तो ये आप देख लेना। फिर देखिए 28 मई का हम शेड्यूल देखते हैं, इसमें सेशन थ्री आ गया, ठीक है। ये आपका साढ़े नौ बजे से साढ़े बारह बजे तक आपका रहने वाला है। इसमें देख लीजिएगा आप एम पी एल के लिए ये फॉरेन लैंग्वेजेस आ गई, ठीक है। एंड एम पी एल के बाद पी एच डी का दिया हुआ है, फिजिकल साइंस ये सब्जेक्ट इसके अंदर है। एंड पी एच डी के बाद हम देखते हैं एम ए का, तो इसमें फ़िलोसॉफी के लिए आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, एम ए का एग्ज़ाम होगा। एंड आपका B A first year honours के लिए क्लस्टर फर्स्ट का जो एग्ज़ाम हुआ है वो अट्ठाईस मई को होगा, सत्ताईस मई को जो है बी ऑनर्स वालों के लिए नहीं है। एंड अट्ठाईस मई को जो आपका क्लस्टर फर्स्ट के लिए होना है। इसके अंदर देखिए लैंग्वेज, जो लैंग्वेज है इसमें French, German, Russian and Spanish, ये इसमें लैंग्वेज शामिल है। इसके बाद देखिए 28 मई को फिर जो है आपके ढाई बजे से लेके साढ़े पाँच बजे तक आप इसमें और देख सकते हो। जैसे एम के लिए आ गए, एम के लिए कब कब एग्ज़ाम होना है, ठीक है, किस सब्जेक्ट का है, ठीक है, ये आप यहाँ से देख सकते हो। उसके बाद पी एच डी के आ गए। फिर देखिए एम ए के लिए, एम ए हिस्ट्री के लिए यदि आपने अप्लाई किया है एम ए हिस्ट्री के लिए, तो एम ए हिस्ट्री का एग्ज़ाम भी जो है अट्ठाईस मई को आपका मॉर्निंग में होने वाला है। फिर देखिए एम एस सी के अंदर लाइफ साइंस का आ गया, एम ए में फिर देखिए economics with specialisation in world economy, ये इसका आ गया, ठीक है। फिर देखते हैं ये उनतीस मई का, तो फिर देखिए इसमें एम फिल के लिए आ गए पहले, फिर पी एच डी के लिए बताया गया है, एंड फिर अपना एम ए के लिए, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो I R M A के लिए। फिर देखिए बी ए फर्स्ट, ये बी ए फर्स्ट ईयर का क्लस्टर सेकंड का जो आपका एग्ज़ाम है वो आपका है इसमें उनतीस मई को आपका एग्ज़ाम है, ठीक है। इसके अंदर तीन लैंग्वेज शामिल है। इसी तरह से फिर हम देखते हैं उनतीस मई में, ठीक है, फिर आगे एम के लिए, एम के लिए अलग अलग सब्जेक्ट आ गए, फिर पी एच डी के लिए अलग अलग सब्जेक्ट इसमें दिए हुए हैं। आप यहाँ पे एक चीज़ मैं जो बता रहा हूँ वो चीज़ नोटिस कर लेना कि आपने दो ऐसे सब्जेक्ट तो फिल नहीं कर दिए हैं जिनका एग्ज़ाम एक ही टाइम में होना है, तो आप वो चीज़ इसके अंदर देख लेना। फिर हम एम ए का यहाँ पे देखते हैं, ज्योग्राफी के लिए यदि आपने अप्लाई किया, एम एस सी के लिए फिजिक्स देखिए, और एम ए के लिए इधर और देख लीजिए, ये पॉलिटिक्स के लिए है।
एंड जियोग्राफी का आपका रहने वाला है। तो आप यहाँ पे ये चीज़ देखने चला, मेरा मेन उद्देश्य यही है कि आप जो है यहाँ पे ऐसे सब्जेक्ट का ध्यान रखें। यदि आपने फिल कर दिया तो अभी करेक्शन की डेट है तो आप यहाँ से देख लेना। सभी के लिए होता है ये P H D, M P L and ये बी ए हो, ये एम ए वालों के लिए। तो इस तरह से आप यहाँ पे देख लेना अपने जो भी सब्जेक्ट आपका है उसका एग्ज़ाम किस किस डेट को है, आप यहाँ से डायरेक्टली देख सकते हो। ये देखिए एम ए के लिए आ गया, फॉरेन लैंग्वेजेस के आगे एग्ज़ाम कब कब होने हैं। तो इस तरह से जो है आप यहाँ पे देख सकते हो तीस मई तक आपके एग्ज़ाम होने हैं। साढ़े पाँच बजे बजे तक जो आपकी ये सेकंड शिफ्ट है वो चलेगी ढाई बजे से लेके साढ़े पाँच बजे तक। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी। दोस्तों मैंने आपको डिटेल से बता दिया है, और भी आपको कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो दोस्तों, ठीक है। ध्यान रखना। ओके।